मचली खाने के बाद किन चीजियों का सेवन फूल कर भी नहीं करना चाहिए मचली खाना स्वास के लिए बहुत फाइदे बंद होता है मचली खाने से बहुत सारी बेमारियों के होने की संभावना कम हो जाती है मचली खाने के बाद आम तोर पे दूद, दही, आईस्क्रीम, चाय, पनीर, कॉफी जैसी बहुत सारी ऐसी चीज़ है जिने बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए तो क्यों नहीं खाना चाहिए इनको खाने के बाद क्या हो सकता है और किन चीज़ों का सेवन, कितनी देर बात करना चाहिए वो सब कुछ इस वीडियो में जानेगे तो वीडियो के अंतक जुड़े रहें और चानल को लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाए देखे सबसे पहली चीज़ है दूद मचली के साथ या मचली खाने के तुरण बात दूद का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए या आपके शरी में सफेद दाख तक जैसे समस्या बना सकता है मचली का सेवन करने के कम से कम 6 गंटे बाद ही दूद का सेवन करना चाहिए साथ ए साथ दूसरी चीज है दही अक्सार लोग दही का प्रियोग मचली को बनाने तक में करते हैं लेकिन इसकी gravy तक में मचली की जो gravy होती है उसमें भी दही का सेबन नहीं करना चाहिए दही को यदी खाना है तो कम से कम मचली बनाने या मचली जो आप खाच जुके हैं उसके कम से कम चार गंटे बाद ही इसका सेबन करना चाहिए दही की तासीर ठंडी होती है और मचली की तासीर गरम होती है दोनों एक साथ खाएंगे तो पेट से जोड़ी समस्याइं पैदा हो जाएंगी इसके अलावा आइस क्रीम या बहुत जादा फाटी चीज़े मचली खाने के तुरण बाद कभी भी आइस क्रीम नहीं खाना चाहिए ऐसा करने से तुचा और पेट से समद्धित बहुत सारी समस्याइं हो सकते इसके अलावा चाय और कॉफी का सेवन भी मचली खाने के तुरण बाद नहीं काना चाहिए ज़िए आपको चाय और कॉफी का सेवन करने की तलब है तो कम से कम तीन या शार घंटे बाद इसका सेवन करें इसके अलावा दूद वह दूद से बनी हुई पनीर, मिठाई इन चीजों का सेवन भी बहुत सारी तुचा समद्धित और पेट समद्धित बिमारियों का कारण बन सकती है इसके अलावा मचली यदि आप खाते हैं तो कोशिश करें इसको दूद या दूद से बनी कोई भी चीज के साथ बिलकुल भी ना खाएं इसके अलावा मचली खाने के बाद आप कम से कम छै घंटे बाद ही दूद या अन्यवेस चीजों का सेवन करें इसके अलाबा बहुत लोग यह भी पूछते हैं कि कि हम प्रोटीन ले सकते हैं, मिन्रोल्स ले सकते हैं, लेकिए मचली में खुद में ही बहुत सारे वाइट्विन और मिन्रोल्स होते हैं, जो शरी को स्वस्त रखते हैं, तो ऐसे में एक साथ बहुत सारे वाइट्विन और म तो इसमें प्रोटीन भी बहुत अच्छा होता है इसलिए एक साथ बहुत सारी प्रोटीन यक्ति चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए इसके अलावा बहुत लोग इभी पूसते हैं कि क्या फल का सेवन या गुड का सेवन भी कर सकते हैं तो देखिये मचली के साथ आप या गुड से बनी चीजों का सेवन ना करें मचली के साथ आप पनीर का सेवन बिलकुल ना करें दो प्रोटीन यक्ति चीजें आपके बॉड के के फंक्शिनिंग के लिए खासकर पेट के डाइजेशन के लिए बिलकुल अच्छी नहीं होती है इसके अलावा खटी और के का है